hello friend, jai mata di। कैसे हैं आप सब? आज हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं महाशिवरात्रि पे shivling kaise banaye। तो फ्रेंड्स देखिए, बहुत सारे लोग जो है घर में shivling नहीं रखते। कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जो घर में shivling रखते हैं, क्योंकि shivling रखने के भी बहुत सारे नियम होते हैं। हम ऐसे ही बिना सब कुछ जाने, मतलब कि पूरी जानकारी के जाने shivling हमें घर में नहीं रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, बहुत सारे लोग shivling नहीं रखते और शिवरात्रि पे मंदिर में पूजा करना विधि पूर्वक पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि सभी को पता है कितनी भीड़ होती है, खड़ा होने की जगह नहीं होती मंदिरों में, और बस जल डालने का ही मौका मिल जाए वही बहुत अच्छी बात है। लेकिन हम घर में पहले पूजा करके उसके बाद खाली जल चढ़ा के shivling पे आ सकते हैं। तो देखिए, अगर हम घर में ही shivling बना लेंगे मिट्टी का, तो हमें चिकनी मिट्टी का बनाना है shivling, हमें किसी और मिट्टी का नहीं, चिकनी मिट्टी या फिर हम जो है मुल्तानी मिट्टी का मुल्तानी मिट्टी का shivling बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ले ली है चिकनी मिट्टी। तो अभी मुझे चिकनी मिट्टी नहीं मिली थी, तो जो बच्चों का क्ले आता है ना, मिट्टी जो जैसा जो मिट्टी होती है वैसा ही वैसा मैंने ले लिया है, क्योंकि अभी आसपास नहीं मिली। लेकिन शिवरात्रि है, नवरात्रि हैं, उस टाइम पे मार्केट में बहुत ही आसानी से चिकनी मिट्टी मिल जाती है। लेकिन अभी चिकनी मिट्टी मुझे कहीं नहीं मिलती, पौधे में भी ज़्यादा खास अच्छी मिट्टी नहीं थी, क्योंकि उसमें कंकड़ वगैरह बहुत थे और गीली थी तो छान भी नहीं सकती थी, तो इसीलिए मैंने यही मंगा लिया shivling बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको चिकनी मिट्टी ही लेनी है shivling के लिए, क्योंकि वो बाद में पौधे में रख देते हैं और पौधे में रखने के बाद जो है मिट्टी में ही मतलब घुल जाती है, तो हमें उसका विसर्जन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो देखिए, यहाँ सबसे पहले हम बनाएंगे shivling। तो shivling घर में सब लोग नहीं रखते, तो विधि पूर्वक हम पूजा जो है घर में shivling बना के कर सकते हैं। पहले घर में shivling से मतलब रख के आपने विधि पूर्वक पूजा कर लीजिए, जैसे दही दूध शहद वगैरह से आप आ, उनको स्नान करा दीजिए shivling को।
और।
उसके बाद जब आपकी पूजा हो जाए विधि पूर्वक, उसके बाद आप एक जल में सब कुछ डाल के मंदिर में जाके shivling पे जल चढ़ा के आ सकते हैं। तो घर में तो विधि पूर्वक पूजा हो ही जाएगी अगर हम इस तरीके से shivling बना लेंगे, अगर आप घर में shivling नहीं रखते हैं तो। तो मिट्टी के shivling बना के इस तरीके से हम पूजा करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं तो जो हूँ हर साल इसी तरीके से बना लेती हूँ, क्योंकि मैंने भी अपने घर में shivling नहीं रखे हैं। shivling रखने के नियम होते हैं और shivling कितना बड़ा रखना चाहिए ये भी बहुत ज़रूरी है जानना। तो अंगूठे के बराबर ही shivling घर में रखे जाते हैं और मिट्टी के आप चाहे तो बड़े भी बना सकते हैं, एक हाथ के और अंगूठे के बराबर भी बना सकते हैं, लेकिन हमें ज़्यादा बड़े shivling नहीं बनाने हैं, छोटे ही बनाने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं जो हूँ सबसे पहले shivling को रखने के लिए आप एक आसन दे दोगे shivling को, आपको सीधा ऐसे ही shivling को नहीं बनाना है, इस तरीके से आप आसन लगाओगे shivling के लिए। तो यहाँ गोल सा मैं बना रही हूँ, क्योंकि देखिए ज़्यादा मिट्टी मेरे पास नहीं थी, थोड़ी सी ही थी, तो उसके अनुसार ही मैं जो हूँ shivling बनाऊंगी।
तो यहाँ पे अब हम दे रहे हैं शिवलिंग को आकार। तो यहाँ पे हमने गोला बना के रख लिया है शिवलिंग का, जो ऊपर हम बनाएंगे। अब हम शिवलिंग बना रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, शिवलिंग इस तरीके से पहले हमको जो है अच्छे से शेप देने ली है इस तरीके से। उसके बाद हमें जो है जलाधारी, जैसे हम जल गिरते हैं ना, तो जल आराम से बह के बाहर आ जाए, तो इस तरीके से हम पहले किनारियाँ बना लेंगे। थोड़ा सा हमें जो है ना गहरा करना है इसको, ताकि जल जो है आराम से बह के नीचे निकल जाए। और थोड़ा करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। तो इस तरीके से अगर आपके पास कोई पिन हो, अलग से कुछ हो, ब्लेड वगैरह टाइप का, तो इस तरीके से आप निशान बना के उसके बाद थोड़ा सा अपने उंगलियों से प्रेस करते हुए इसमें थोड़ी सी जगह दे दीजिए गड्ढा। तो इसको मैं है ना इस तरीके से हाथों की सहायता से इस तरीके से अंदर को थोड़ा कर लूँगी, ताकि जल जो है आराम से बह जाए, ऊपर होके ना निकले। आराम से जो है किनारियाँ अगर बन जाएंगी तो जल इस तरीके से नीचे, जैसे शिवलिंग पे हम जब जल डालते हैं ना वैसे बहता है, उस तरीके से ही बहेगा। तो हम जो है बहुत सिंपल बना रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप सिंपल सा बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमें बना के इसको भी रख लेना है। तो हमने इसको अच्छे से शेप दे दी है और स्थापना भी कर दी है, मतलब जो हमने एक आसन बनाया था उस पर हमने जो है शिवलिंग को रख दिया है। अभी शिवलिंग पूरा नहीं बना है, अभी ये अधूरा है, हम इसको पूरा भी बनाएंगे, इसमें गौरी माता भी बनाएंगे। तो देखिए आपने देखा होगा शिवलिंग पे एक शेष नाग होता है, उसमें मतलब नाग होता है और एक बीच में जगह होती है। तो जलाधारी, जब हम जलाधारी जल जाता है वहाँ पे दो जगह बनी होती है, एक होती है गणेश भगवान की और दूसरी तरफ होती है कार्तिक जी की। तो देखिए फ्रेंड्स, शिव शिवलिंग में ही जो है पूरा शिव परिवार होता है, और लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता। तो हम जो है अब गौरी माता भी बना रहे हैं। तो देखिए जो शिवलिंग के चारों तरफ आपने देखा होगा एक नाग होता है, लपेट रखा होता है शिवलिंग को, वो गौरी माता होती हैं। तो हम गौरी माता को भी बना लेंगे। और गणेश भगवान और शिव भगवान जो वो जो है कार्तिक जी, जहाँ पे जलाधारी जाते हैं, जल जाता है होते हुए, जल हम अभिषेक करते हैं जल नीचे से, तो वहाँ पे जो है गणेश जी और जो है कार्तिक जी स्थापित है, बैठे हुए हैं। और बीच में जो है इनकी जो पुत्री थी, सबसे सुंदर पुत्री, वो बैठी हुई थी। और जो चारों तरफ होती हैं, लपेट रखा होता है जो शिवलिंग को, वो गौरी माता होती हैं। तो पूरा ही शिव परिवार होता है शिवलिंग में। तो आप चाहें तो ऐसे भी बना सकते हैं, चाहे तो सिंपल शिवलिंग भी खाली बना के और विधि पूर्वक घर में पूजा कर सकते हैं। तो आपको कलर करना है तो आप कलर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आपको कलर करके भी दिखाऊंगी। मैं हर साल इस तरीके से मिट्टी के बना के घर में पूजा करती हूँ, कभी कलर करती हूँ, कभी सिंपल तरीके से इस तरीके से ही शिवलिंग की पूजा करके बस छोड़ देती हूँ। मतलब मैं कलर वगैरह हमेशा नहीं करती, लेकिन इस बार जो है मैं कलर करके अच्छे से पूजा करूँगी। कलर अच्छा लगता है, थोड़ा सा सुंदर दिखते हैं शिवलिंग। और कभी-कभी होता है ये, रोज़ तो हम नहीं करते हैं, लेकिन कभी तीज त्योहारों पे होता है तो हमें कर लेना चाहिए। तो अच्छा लगता है, जिसको अच्छा लगता है उन्हें ज़रूर करना चाहिए। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगता है ऐसे सब कुछ करना, जैसे कि इस तरीके से एक्टिविटी भी हो जाती है, बच्चे भी देखते हैं, वो भी सीखते हैं कुछ करना, और उनको हमारे सनातन धर्म के बारे में भी पता लगता है कि हम क्या कर रहे हैं, हमारे घर वाले, हमारे माँ बाप क्या कर रहे हैं। तो उस तरीके से हमें ये काम कभी-कभी कर लेने चाहिए। तो आप सिंपल तरीके से भी बना सकते हैं और अच्छे से प्रॉपर तरीके से भी बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके पास टाइम है तो आप बना सकते हैं।
तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने गौरी माता को भी बना लिया है, उनको भी हम जगह दे देंगे, उनको भी हम शिवलिंग में ही बिठा देंगे। तो देखिए आप इस तरीके से सिंपल पूजा इस तरीके से भी कर सकते हैं। इसमें कलरफुल भी, मतलब इनको शिवलिंग को जो है कलरफुल भी बना सकते हैं। कलर से बहुत ही सुंदर लगेंगे और ज़्यादा सुंदर लगेंगे। वरना आप अगर आपके पास टाइम नहीं है इतना तो आप इस तरीके से मिट्टी के बना के उनका जल अभिषेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं कलर करके दिखाती हूँ आपको पूरा। जब प्रॉपर कलर पूरा हो जाएगा, रेडी हो जाएंगे, तब मैं आपको दिखाती हूँ। फिर आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसे लगे हमारे शिवलिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, लगभग हमारा जो है शिवलिंग बनके तैयार है, पूजा करने के लिए रेडी है। तो इसी तरीके से आप बना सकते हैं शिवलिंग घर में ही, और कितने सुंदर लग रहे हैं देखिए कलर करके। आप चाहें तो पूरा ही ब्लैक कर सकते हैं, चाहे तो आप इस तरीके से नीचे गोल्डन ऊपर ब्लैक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी ही अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी।